कुछ लोग सिर्फ अपने दल के लिए जीते हैं दल का ही भला करना चाहते हैं वो ये सब इसलिए करते हैं क्योंकि उन्हें ब्रष्टाचार का कमिशन का मलाई खाने का कट्मनी का हिस्सा मिलता है उन्होंने जो रास्ता चुना है उसमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती और ये रास्ता है तुष्टी करन का भोट बेंग का गरीब को गरीब बनाए रखने वन्चित को वन्चित बनाए रखने से ही उनकी राजनिती चलती है तुष्टी करन का ये रास्ता कुछ दिनों तक तो फाइदा दे सकता है लेकिन ये देश के लिए महाबिनाशक होता है ये देश के विकास को रोक देता है देश में तबाही लाता है देश में बेद्वाव पैदा करता है समाज में दिवार खड़ी करता है एक तरफ इस तरह के लोग जो तुष्टी करन करके अपने स्वार्त के लिए छोटे छोटे कुनबे दूसरों के खिलाब खड़े कर देते हैं और दूसरी तरफ हम भाजपा के लोग हैं हमारे संसकार अलग हैं हमारे संकल्प बड़े हैं और हम हमारी प्रात्पिक्ता दल से पहले देश की है और हम सब यह मानते हैं कि जब देश का भला होगा तो सब का भला होगा जब सब का भला होगा तो देश आगे बड़ेगा और इसलिए भाजपा ने ये तै किया है कि हमें तुष्टी करण के रास्ते पर नहीं चलना है हमारा रास्ता कौन सा है हमारा हम मानते हैं कि देश का भला करने का रास्ता तुष्टी करण नहीं है तुष्टी करण नहीं है तुष्टी करण नहीं है सच्चा रास्ता है संतुष्टी करण संतुष्टी करण संतुष्टी करण आज देश में जहां भी भाजपा सरकार है वहाँ हम संतुष्टी करण के अभियान में लगे हैं संतुष्टी करण का रास्ता महनत वाला रास्ता होता है उसमें पसिना बहाना पड़ता है अगर बिजली मिलेगी तो सब को मिलेगी तब लोग सद्दुष्ट होंगे अगर नल से जल का भियान चलेगा तो हर घर तक चलेगा हर एक को पहुंचाने का प्रयास होगा इसमें किसी के साथ भेदवाव नहीं होगा जाती नहीं बिरादर नहीं काका भतीजा मामा कुछ नहीं जब बेदवाव नहीं होगा तो समाज में संतुष्टी बढ़ेगी इसलिए हम संतुष्टी करण के रास्ते पर बढ़ रहे हैं साथियों हमने देखा है कि कैसे तुष्टी करणवाली गंदी सोत ने कुछ राज्यों के भी में लोगों के बीच खाई पैदा कर दी हमने देखा है कि यूपी में हमारे पासी भाईबेन, कोरी भाईबेन, खटिक भाईबेन और दनुग्यासी तमाम हमारे छोटे भाईबेन राजनिती के शिकार हुए और विकास से मन्चित रहे गए, उदर हम बिहार में देखें, तो कोई दलीत, कोई मा दलीत और उसमें भी नई राजनिती और समाज को बाढ़ दिया, इसकी वज़े से एक वर्ग दूसरे वर्ग को आसंका से देशने देखने लगा, कुछ जातियों पर विशेज ज्यान और कुछ जातियों की उपेक्षा, अगर हम दक्षिन भारत की तरफ देखें, वहाँ भी कभी कभी राज नेता होने, ऐसे कई समाजों को बर्बाद करके रखा है, भ्याद भ्याव को बढ़ाया है, अब जैसे मैंने सुना है, केरल में, अडियन, काट्टू नायकान, कोचु वेलान, मालासार, तेन कुरुम्बान, जेनु कुरुम्बान, वेट्टा कुरुमान, मलय पंडारम, ये जातियों को विकास की रखम में पीछे चोड़ दिया गया, कुछी लोगों को मलाई मिलती गई, उसी तरफ अगर आप करनाटर क हमें जाएंगे, तो मलाई कुडी, पल्यान, शोल्गा, विटोलिया, कोत्मालिया, बारोडिया, उनकी भी उपेक्षा हुई, अगर हम तेलंगना हमें जाएंगे, कुलिया, जात्पु, चैचु, मन्ना दोरा, हमारे तमिल लाडु में, एरवलन, काडर, कॉंडा कपोस, मलाई वेडेंड, पल्यान, मुडुगार, इन सब को पीशे छोड़ दिया, कोईन की परवानी करता, अनुसुच जाती की बात करें, तो उनके साथ भी ऐसे ही किया गया, केरल में, अयनवर, कुशा, वल्लुवान, नलकाईदाया, पनान, तमिल लाडु में बेरा, बाविलन, नैदी, थोटी, वल्लोन, जगली, जंबु बलु, ऐसे नेक जातिया है, क्या हागा करके रखा हैं उनका, मेरे पाद लंबी लिश्ट है, बारी की, बावोरी, अखामला, मस्ची मातंगी, पमीडी जातियों को, ये तुष्टी करकी राजनिती ने, उनको बरबात करके छोड़ा, बाईयों बेनों, बोट बेंक की राजरिती में, गुमन्तू जनजातियों की कोई परवानी कह गई, हमारे बंजरा भाईय बेन, हमारे बालदिया लबाना, हमारे गाडिया लोहार, हमारे गडोलिया, हमारे गडरिया, हमारे गायरी जैसे, तमाम एक गुमन्तू जातियों को, सरकारी योजनाओं से लंप बंचित रखा गया, उनके नसीब पर जोड़ गया, जब हम तुस्ती करण के रास्ते पर जाते हैं, तो समाज को बहुत बड़ा नुक्सान होता है, साथ क्यों, पिछले नव वर्सों में, हमने ऐसे छोटे छोटे हर परिवार की, समाज के छोटे छोटे तब के की सूद ली, जिनकी पहले किसी ने सूद नहीं ली थी, आप देखिए, पी-एम स्वनी दी योजना के तहर्ट, रेडी पट्रे ठेले, फुटपात पर माल बेचते हैं, सबजी बेचते हैं, ऐसे साथियों को पहली बार, हमने बैंक में ले गए, बैंक के दर्वाजे खोल दिये, और उनसे बैंक से आसान, कम ब्याद से पैसे दिलाना का काम किया, इसी प्रकार इस वर्द के बजेट में, पी-एम इस बाहर आने वाला है थोड़े दिन में, आपके बाद भी भी कुछ सुझावा है तो पुझे बेजना, गोचरा किये हमने बजेट में, पी-एम विश्व कर्मा योजना लेकर के आए हैं, और ये पी-एम विश्व कर्मा साथी, जो हाथ और और औजार से काम करते हैं, जैसे हमारे लुहार, सोनार, कुमार, सुथार, मुर्तिकार, कारीगर, मिस्त्री, ऐसे सभी साथियों को, इस योजना के तहद मदद मिलने वाली है। साथियों, सामाजीक न्याय के नाम पर वोट मांगने वालों ने गाव और गरीब के साथ सबसे अधिक अन्याय किया है। भाजपा सरकार ने हमारे बंजारा भाईबेन और गुमंतु समयधाय के लिए वेलफेर बोड गर्षित किया। OBC कमिशन को समयधानिक दरजा देने के काम भी भाजपा ने किया। और ये बाजपा सरकारी है जिसने पहली भार गरीब परिवारों को भी सिक्षा और सरकारी भर्तियों में आरक्षन का लाभ दिया। तुष्ट्री करण और संतुष्ट्री करण में इतना बड़ा फर्क होता है। और इसलिए हमारा राफ्ता है संतुष्ट्री करण, 100% saturation। जैसा जैसा रेवन्यू बढ़ेगा, मदद पहुंचती जाएगी। झाल